Hello friends, welcome back to my channel Madhulika Kashyap and I am Madhulika. और आज मैं आप लोगों से जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है एक ग्रीन जूस की। जैसे कि आप सब देख सकते हैं इसके अंदर जो जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो मैं आपको भी बताती हूँ क्या क्या हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये सारे इंग्रेडिएंट जो हैं सिवाय ऑरेंज को छोड़कर ये सारे मेरे गार्डन में ही हैं, किचन गार्डन में। तो मेरे लिए बहुत अच्छा होता है कि मैं ऑर्गेनिक ही पी लेती हूँ इसको जूस को। और दूसरी बात ये है कि इस जूस को पीने का सबसे अच्छा और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इस जूस को पीने से आपका जो फैट है वो एक महीने में कम से कम तीन से चार केजी आराम से रिड्यूस होता है। स्टमक बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होता है और सबसे अच्छी बात है कि आपकी बॉडी के अंदर क्लोरोफिल बहुत अच्छी मात्रा में जाता है, ऑक्सीजन बहुत अच्छी मात्रा में जाती है, जिससे कि कई बार कंजक्शन वगैरह होता है, ब्रीथ करने में किसी किसी को परेशानी होती है, तो ये उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। वैसे इसके जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं जो मैं आपको भी बताऊंगी वो जग जाहिर है कि वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं हमारे ऑल ओवर हेल्थ के लिए। तो सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट है ये मैं आपको बताती हूँ, ये है गार्लिक, गार्लिक ग्रीन गार्लिक जो मैंने ये अपने गार्डन से तोड़ा है, ग्रीन गार्लिक। उसके बाद ये है मेथी। मेथी की मैंने स्टेम के साथ ही मेथी लिया है, इसमें मेथी का स्टेम मैंने हटाया नहीं है, वैसे काफ़ी सॉफ्ट है। अगर बहुत ज़्यादा हार्ड स्टेम हो आपके पास तो आप इस स्टेम को हटा भी सकते हैं। दूसरा ये है हरा धनिया, धनिए इसको भी मैंने स्टेम सहित ही लिया है। स्टेम इसकी बहुत अच्छी होती है, FATLOSS के लिए बहुत फ़ायदा करती है इसकी स्टेम, तो मैंने इसको हरे धनिए को स्टेम के साथ ही लिया है। और इसके बाद ये है, दिख रहा है आपको सबको, पालक के पत्ते हैं ये, ये भी मैंने अपने गार्डन से ही तोड़े हैं। इसमें भी जितनी थोड़ी बहुत स्टेम इसके अंदर होती है, ये देखिए काफ़ी फ्लेक्सिबल है, तो ये पालक भी मैंने स्टेम के साथ ही लिया है। अगर बहुत ज़्यादा मोटी और हार्ड स्टेम हो तो ही आप हटाइए, वरना इसको मत हटाइए। उसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो ये है आपके लिए ज्वार, जो ज्वारे, जो कि गेहूं के वीट ग्रास जिसको बोलते हैं, ये वीट ग्रास है। और ये है करी पत्ता। करी पत्ता तो आप जानते हैं किसी भी तरह के इन्फेक्शन को या किसी भी तरह की जो प्रॉब्लम होती है बॉडी के अंदर, किसी फंगस इन्फेक्शन वगैरह कुछ भी होता है, तो उसके लिए गार्लिक और ये करी पत्ता, ये दोनों बिल्कुल रामबाण होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। और तीसरा ये है हमारे पास पुदीने के पत्ते। ये पुदीने के पत्ते जो होते हैं पेट को साफ़ करने के लिए बहुत अच्छे होते हैं और किसी को भी एसिडिटी या कफ या एसिडिटी या गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए ये बहुत ही अच्छे होते हैं पुदीने के पत्ते। और ये है सबसे अच्छी चीज़, ये है पार्सले, ग्रीन पार्सले, जो आप देख सकते हैं, ये देखिए ग्रीन पार्सले। ये पार्सले जो होता है आपके जो भी आप कार्ब खाते हैं पूरे दिन भर में उसकी मेटाबॉलिक रेट को बढ़ा देता है और इजीली डाइजेस्ट हो जाता है जो कुछ भी आप खाते हैं। और इन सब में आप देख ही सकते हैं कि क्लोरोफिल जो है वो कितनी अच्छी मात्रा में है। अगर इतना ग्रीन आप पर डे जूस की फॉर्म में लेते हैं तो आपका जो स्किन है वो कितना रेडिएंट हो जाएगा और आपकी जो हेयर है, बाल है, वो मतलब ऑल ओवर हेल्थ चमक जाता है आदमी अगर इतना ग्रीन पूरे दिन में आप जूस के फॉर्म में ले लेते हैं। और इसके बाद ये है अदरक, ये भी मेरे गार्डन का ही है, मैं आपको बता देती हूँ। और ये है बीटरूट। बीटरूट भी मैंने थोड़ा लिया है क्योंकि इसमें काफ़ी आयरन है इस तरफ, तो मैंने इसको बीटरूट को थोड़ा कम पार्ट लिया है, आप चाहे तो ज़्यादा बढ़ा भी सकते हैं। और ये है आंवले का जूस। ये आंवले का जूस मैंने घर में ही बनाया था। इसको मैंने आपके लिए एक रेसिपी बना, एक बार मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बोला था आंवले से कायाकल्प। तो आंवले का जूस जो होता है ये डेली आपको लेना ही चाहिए, जिससे कि आपके शरीर में कभी भी कॉन्स्टिपेशन होगा नहीं। और FATLOSS के लिए और विटामिन सी के लिए, आयरन के लिए ये बहुत अच्छा होता है। immunity को बूस्ट कर देता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि आंवला जो होता है वो हमारे च्यवनप्राश में, जैसे हम सर्दियों में कहते हैं कि च्यवनप्राश खाओ तो फिर आंवला जो होता है वो बहुत फ़ायदा करता है हमारे को। च्यवनप्राश से कफ कोल्ड वगैरह कुछ भी नहीं होता। तो इसमें जो आंवले का जूस होता है ये आपके च्यवनप्राश का मेन इंग्रेडिएंट होता है। और अगर आप इसको फ्रेश जूस की फॉर्म में लेते हैं तो बहुत अच्छा है। साल भर तो ये आपको प्रिजर्वेटिव के साथ मिलता है, लेकिन इस वक्त मैंने ये बनाकर रख लिया है। और ये करीब दो किलो मैंने आंवले लिए थे मार्केट से, उसका जूस बनाया और उसको बॉटल में भर के, कांच की बॉटल में फ्रिज में रख दिया, ये काफ़ी टाइम तक ख़राब नहीं होता। इसके बाद ये दिख रहा है आपको, ये है गाजर और ये है कीनू। कीनू जो है ये एक्चुअली मैं तो ग्रीन जूस खाली अकेले भी ले लेती हूँ, अगर मुझे खाली पत्तियों का जूस भी लेना पड़े। और ये पत्तियों का जूस इतना अच्छा होता है, ये सिर्फ विंटर्स में ही आता है। इस जूस का कंपैरिजन आप किसी भी और जूस से कर ही नहीं सकते, ये गारंटी है। और ये FATLOSS के लिए, और आपके किसी को जोड़ों में दर्द है, कुछ भी इस तरह की, मतलब ऑल ओवर हेल्थ, कोई भी प्रॉब्लम आपकी बॉडी के अंदर है, डायबिटीज़ है या कुछ भी है, तो उसके लिए ग्रीन जूस से बेटर कुछ नहीं होता। लेकिन क्योंकि ग्रीन जूस खाली पीना आजकल जो है सबके लिए पॉसिबल नहीं है, उनको बहुत ही अजीब सा टेस्ट लगेगा, इसलिए गाजर और ये कीनू, ये दो चीज़ें साथ में ऐड करके अगर पी लेते हैं तो जो उसका टेस्ट है वो थोड़ा सा इन्हेंस हो जाता है, थोड़ा अच्छा हो जाता है। तो इसीलिए ये मैंने ये सब चीज़ें डाली हैं। फिर से मैं एक बार रिमाइंड करा देती हूँ। ये है हमारे ग्रीन गार्लिक, ये है मेथी, ये है धनिया और ये है पालक और ये है हमारा आंवले का जूस और ये है बीटरूट एंड जिंजर और ये है हमारे गेहूँ के ज्वारे यानी कि लेमन ग्रास और सॉरी वीट ग्रास और ये है हमारे पार्सले और ग्रीन पार्सले और ये है पुदीने के पत्ते और ये है करी पत्ता और ये है गाजर और कीनू। इन सब का जूस अब मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ। और ये बहुत ही टेस्टी होता है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोग जैसे देख के नाक मुँह सिकोड़ रहे होंगे कि पता नहीं कैसा जूस है ये। ये जूस बहुत टेस्टी बनता है, बहुत टेस्टी होता है क्योंकि इसमें गाजर और जो ये कीनू का जो फ्लेवर आ जाता है ग्रीन के साथ, ये बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं, मैं आपको जूस बना के दिखाती हूँ इसका। ये देखिए, इतने में ये जूस बनकर तैयार हो गया है और ये बहुत टेस्टी है। अभी आप पी, पी कर देखेंगे इसको बना के तो बहुत अच्छा लगेगा।